तो गाइस आशा करते हैं आप लोग बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे। तो आज का हमारा जो वीडियो है वो होने वाला है जैसा आप देख रहे हो, और यही आपको हमारे चैनल के उस पर भी मिल जाएगा, थंबनेल पे भी मिला होगा, DDR4 और DDR5। आखिरकार हाल फिलहाल में जो ये लॉन्चिंग हुई है DDR4 और डी डी आर मतलब बेसिकली DDR5 की, तो आखिरकार अब आप कौन से वाला मॉड्यूल ख़रीद ले, DDR4 ख़रीदना है या DDR5 आपको ख़रीदना है, ठीक है। अब बेसिकली दोनों की बात पहले ये देख लेते हैं कि आखिरकार दोनों में फ़र्क क्या होने वाला है। देखो, जैसे आप जानते हो कि DDR4 करीब आज से करीब चार से पाँच साल पहले DDR4 की लॉन्चिंग हो चुकी थी। तो अब अगर कहें तो मुश्किल से ये एक या दो साल और चलेगा, उसके बाद बड़ी-बड़ी कंपनियां जो होती हैं वो इस प्रकार की रैम बनाना बंद कर देंगी DDR4 वाले मॉड्यूल वाली। बेसिकली जो छोटी-मोटी कंपनियां हैं वही इस मॉड्यूल को बनाया करेंगी और वो आपको मार्केट में अवेलेबल हो करेगा। तो अगर आप फ़िलहाल में कंप्यूटर बनाना चाहते हैं तो आप कोशिश ये कीजिए कि आप DDR4 module के साथ जाएं। फ़िलहाल में थोड़ा महंगा तो पड़ेगा, लेकिन आप कम से कम पाँच से सात साल के लिए सिक्योर हो जाओगे अपने हार्डवेयर अपग्रेडेशन के लिए। वहीं आप अगर अब DDR4 लेते हो तो आपको स्पीड में भी फ़र्क मिलेगा, और DDR5 आप लेते हो तो एक ऐसी स्पीड आपको मिलने वाली है कि जिसकी शायद आपने कभी अपनी ज़िंदगी में कल्पना तो की थी लेकिन आप यूज़ नहीं कर पाए। तो अगर हम, मेरा मानना है तो आप फ़िलहाल DDR5 लीजिए, करीब तीस से चालीस मतलब बेसिकली बीस के आसपास आपका जो, जो आपका बजट है वो एक्सपेंड हो जाएगा, बट आपको पाँच से सात साल के लिए आप सिक्योर हो जाओगे, ठीक है। अब बात कर लेते हैं दोनों की स्पीड्स के बारे में। तो बेसिकली स्पीड से ना ही करें तो बेटर है, क्योंकि DDR4 और DDR5 है। तो DDR4 के अंदर लास्ट आपको छत्तीस सौ या उससे भी ज़्यादा आपको चार हज़ार मेगाहर्ट्ज़ मिल जाएगी। अगर आप DDR5 की बात करते हैं तो इसमें आपको छः हज़ार तो लास्ट नहीं कह सकते, क्योंकि फ़िलहाल अभी भी कंपनियां DDR5 के ऊपर लगी हुई हैं। तो करीब आठ मेगाहर्ट्ज़ के अंदर आपको रैम के जो मॉड्यूल हैं वो मिल जाएंगे, और सभी कंपनियां इनको बना रही हैं फ़िलहाल, ठीक है। अब ये देखते हैं कि DDR4 और DDR5 को आखिरकार किस तरह से आप पहचान सकते हैं। तो जैसा आप देख रहे हो कि सब कुछ सेम ही रहता है, बस एक जो बीच का कट है, आप कट देख रहे होंगे ये वाला, एक बार दिखा देते हैं आपको कौन से वाले कट की हम बात कर रहे हैं। तो जैसे आप देख पा रहे हो ना, ये वाला जो कट है आपका, कौन से वाला, ये जो नीचे कट है ना दोनों के, ये कट में थोड़ा सा आपको अंतर दिखाई दे रहा होगा, थोड़ा सा डिफरेंस होगा। DDR5 का जो कट है वो इधर की तरफ है, और जो DDR4 का जो कट है खाली वाला, ये ब्लैंक कट होता है, यहाँ पे कुछ नहीं होता, कोई भी मॉड्यूल नहीं होता, जबकि DDR4 का इधर की तरफ कट है। दोनों की सेंटर लाइन में अब देख सकते हैं सेंटर लाइन है। तो ये बेसिकली ख़ास इनका फ़र्क है कि ये DDR4 है या DDR5 है, ठीक है। अब भाई साहब एडवांटेजेस की बात कर लेते हैं। जैसे आप देख पा रहे हो ना, अभी देखते हैं कि पावर कंजप्शन की बात करें हम पहले DDR4 की और डी डी आर, चलो पावर कंजप्शन की बात कर लेते हैं। तो जो प्री जो पावर कंजप्शन है ना, आप जैसे जानते हो कि DDR5 है, आप सोच रहे होंगे कि भाई साहब ये तो पावर बहुत ज़्यादा मेरी कंज्यूम कर लेगा। नहीं, ये आपकी पावर पहले से कम कंज्यूम करेगा। जहां आप DDR4 के अंदर 1.2 वोल्ट करंट यूज़ कर रहे थे, वहीं आप अगर DDR5 use करोगे तो आपको 1.1 वोल्ट का केवल करंट यूज़ करना होगा, यानी कि पूरा पॉइंट वन वोल्ट आपका जो है यहाँ पे बच रहा है। तो आप पावर भी अपनी बचा रहे हो, ताकि कल को आपका जो बिजली का बिल है वो भी थोड़ा सा कम आएगा DDR4 के अगेंस्ट। स्पीड की बात करें तो स्पीड की बात तो हम कर ही चुके हैं कि स्पीड तो D D R four, D D R four के आगे अगर हम देखें DDR5 की, तो DDR5 बिल्कुल कातिलाना एक तरह से अपना अंदाज़ दिखाती है। तो जो स्पीड है, ट्रांसफ़र डाटा स्पीड है, वो डेढ़ एक्स फास्टर है, अड़तीस परसेंट हायर बैंडविड्थ आपको मिलता है DDR4 से। तो जैसा आप देख रहे हो कि DDR4 में अड़तीस पॉइंट चार जी बी पी एस का आपको डाटा हाई रेट मिल जाता है पर सेकंड के अंदर। वहीं अगर आप DDR4 use करते हो तो पच्चीस जी बी का आपको मिलता है और DDR3 के अंदर ट्वेल्व जी बी का आपको डेटा स्पीड मिलती है सोलह सौ एम बी पी एस के हिसाब से। रिलायबिलिटी देखिए, यह आपकी रिलायबिलिटी, आपको मॉड्यूल्स में रिलायबिलिटी क्या है वो यहाँ आपको बेसिकली मिलती है। जो DDR5 है उसकी रिलायबिलिटी आपको ज़्यादा मिलती है। जो parity is a method of checking whether a data error has occurred in a memory chip, यानी कि इसके अंदर आपको जो डेटा है वो बहुत पावरफुल हिसाब से मिलता है। अब बात करें परफॉर्मेंस की, सारी बात हो गई। अब लास्ट हमारा रह गया परफॉर्मेंस। आखिरकार परफॉर्मेंस क्या है, DDR4 आपको क्या देता है? DDR4 आपको 16 बैंक वाला मॉड्यूल बनाता है, यानी कि आपको जो उसमें छोटी छोटी चिप आपको दिखती होंगी ना, वो आपको 16 चिप उसमें लगी हुई मिलेंगी। वहीं आपको अगर DDR5 आप लेते हो तो यहाँ आपको 32 बैंक, यानी कि वो 32 प्रकार की चिप लगी मिलेंगी। तो आप जान ही सकते हैं कि ये एक उसका सुधरा हुआ रूप है DDR5, तो उससे ज़्यादा ही कुछ एडवांस चीज़ आपको मिलने वाली है। भाई साहब बहुत गजब की चीज़ होने वाली है DDR5। अब DDR5 frequency वगैरह की देख लेते हैं कि आखिरकार DDR4 क्या देता है, DDR5 क्या देता है। तो जैसा आप देख रहे हो फ्रीक्वेंसी में 1600 से 3200 एम बी पी एस आपको DDR4 के अंदर मिलती है। वहीं अगर आप DDR5 की बात करते हैं तो जैसा आप देख पा रहे हो कि 3200 से, यहाँ पे आपकी 3200 से स्टार्टिंग होती है, वहाँ जब DDR4 ख़त्म कर रहा है वहाँ से ये स्टार्टिंग कर रहा है अपनी, ठीक है। और Eight thousand and four hundred M B P S की आप स्पीड का इसमें मज़ा लेने वाले हो। आप जितने पैसे खर्च करोगे उतने ज़्यादा आपको मज़े आएंगे, क्योंकि इसमें आप जितने हैवी मॉड्यूल्स लोगे, जितनी ज़्यादा स्पीड का आप यूज़ करोगे ना, स्पीड के हिसाब से आपको पैसे खर्च करने होंगे। आप नॉर्मल वाली DDR5 अगर आप लेते हो तो कम से कम आपको चार हज़ार रुपये खर्च करने होंगे, जिसमें आपको चार हज़ार या बत्तीस सौ की स्पीड मिलने वाली है। जिसको आप सिस्टम में लगाओगे तो आपको बत्तीस सौ की ही स्पीड मिलेगी। जबकि आप DDR4 का आप बत्तीस, बत्तीस सौ एम बी पी एस, मतलब बत्तीस सौ एम बी पी एस वाला मॉड्यूल ले आओ, लेकिन आपको स्पीड उनतीस सौ या छब्बीस सौ के आसपास ही मिलती है। जबकि आप DDR5 का यूज़ करोगे तो आपको बत्तीस सौ पूरी की पूरी स्पीड मिलेगी, और जैसे जैसे आप उस पर लोड बढ़ाओगे, इन्हेंस करोगे, वो लोड आपका अपग्रेड ऑटोमेटिकली होता हुआ चला जाएगा। तो DDR5 एक लेटेस्ट मॉड्यूल है। और वहीं अगर DDR5 के मॉड्यूल की जो आपकी रैम्स आती हैं वो किस किस प्रकार के आती हैं, तो जैसे आप देखते हो कि two G two G B में DDR4 आता है, फोर जी बी में आता है, एट जी बी में आता है, सिक्सटीन जी बी लास्ट है D D R four five four मतलब फोर का। वहीं जो फाइव है हमारा eight G B, sixteen G B, twenty four G B, thirty two G B, then last sixty four G B आपको यहाँ पे मिलता है। और D I E C C आपको फोर में नहीं मिलता, वहीं आपको DDR5 में मिलता है। बैंक्स की बात करें, हम कर ही चुके हैं सिक्सटीन और बत्तीस बैंक मिलते हैं। वोल्टेज भी हम बात कर चुके हैं, वन पॉइंट टू वोल्ट आपका DDR4 खाएगा, और जबकि D D R five one point one one खाएगा। वी पी पी वर्चुअल पावर की बात करें तो टू पॉइंट फाइव है और वन पॉइंट एट है। यानी कि अगर कुछ भी कह लो, कुछ भी कर लो भाई साहब, हर चीज़ में DDR5 बिल्कुल एडवांस लेवल है। अब DDR5 का मतलब ये नहीं कि अगर आप सिस्टम में DDR4 use कर रहे हो तो कल को जाके मेरे कहीं से आप DDR5 की रैम खरीद लाओ और आपके सिस्टम में वो लगे ना, तो उसी के लिए ही मैंने ये मॉड्यूल दिखाए थे कि DDR5 और DDR5 के जो मॉड्यूल हैं, यानी कि ये कट्स होते हैं, ये अलग-अलग होते हैं। तो DDR4 में DDR4 ही लगेगा, DDR5 में DDR5 ही लगेगा, ठीक है। और इनके प्रोसेसर्स भी चेंज आते हैं, इनके मदरबोर्ड भी बिल्कुल डिफरेंट होते हैं, तो ये गलती ना करें। और फ़िलहाल DDR5 का जो सारी चीज़ थी वो मैं समझा चुका हूँ। अगर कोई चीज़ आपको नहीं समझ आती है, प्रोसेसर में प्रॉब्लम आती है, मदरबोर्ड में प्रॉब्लम आती है, तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। हम आपको यहीं मिलेंगे, इसी जगह मिलेंगे। बस कमेंट कीजिए, कोशिश करेंगे आपको अच्छे से और समझाने की। तो thanks for watching this video and love you all friends. Do subscribe Ajeet Singh technical. मिलते हैं किसी और बेहतरीन सी वीडियो या टॉपिक के साथ।